Hello my dear friends and my dear listeners, I am welcoming you all in my channel Knowledge to Educate. तो चलिए आज एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे, पूरे डिटेल में पढ़ेंगे, आपको क्लियर समझ में आएगा यदि आप ध्यान से सुने तो। आपको बस ध्यान से सुनना है, आपको क्लियर समझ में आ जाएगा। तो आज का हमारा टॉपिक है Electro Convulsive Therapy, ठीक है। तो ये क्या है आपको अच्छे से समझा दूंगा मैं, बस आपको ध्यान से सुनना है। आपको जैसे ही नाम से समझ में आ रहा होगा टॉपिक का, इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रो यानी कि करंट से रिलेटेड है, कन्वल्सिव, कन्वल्सिव यानी कि सीजर्स, एपिलेप्सी या फिट्स जानते होंगे या फिर दौरे पड़ना। आप अपने आसपास सोसाइटी में देखे भी होंगे कितने लोगों को कन्वल्जन आता है, सीजर्स आते हैं। थेरेपी यानी कि ट्रीटमेंट। तो ECT क्या है, Electro Convulsive Therapy क्या है? ये एक ऐसा थेरेपी है जिसमें क्या करते हैं, करंट इलेक्ट्रिसिटी का हेल्प लेकर के पेशेंट में कन्वल्जन को इंड्यूस कराएंगे, यानी पेशेंट को दौरा पड़वाएंगे। उसके वजह से पेशेंट में कुछ ट्रीटमेंट होंगे। क्या ट्रीटमेंट होगा? मेंटल इलनेस ठीक होती है, यानी पेशेंट में यदि हम करंट इलेक्ट्रिसिटी पास करें तो उसको सीजर्स आएंगे और सीजर्स की वजह से उसका जो मेंटल इलनेस है वो ठीक होता है, ठीक है। चलिए आगे अच्छे से समझते हैं क्या है ECT क्या है। ECT is a treatment method in which a grand mal seizure is artificially induced, ठीक है। ये क्या है, ट्रीटमेंट मेथड है जिसमें ग्रैंड माल सीजर को इंड्यूस कराते हैं artificially by passing electric current to the brain with the help of electrodes. तो क्या है, इलेक्ट्रोड्स की हेल्प से ब्रेन में करंट इलेक्ट्रिसिटी पास कराते हैं, ठीक। इसको पास कराने की वजह से, करंट इलेक्ट्रिसिटी की वजह से पेशेंट में ग्रैंड माल सीजर डेवलप होगा और ग्रैंड माल सीजर डेवलप होने से पेशेंट का मेंटल इलनेस ठीक होगा, ठीक। ग्रैंड माल सीजर कहने का मतलब है जो सीजर आप जानते हो दौरे पड़ते हैं, इसके अलग-अलग टाइप्स होते हैं, जैसे कि फोकल सीजर, मायोक्लोनिक, ठीक है, अब्सेंस सीजर, एटोनिक सीजर, एक होता है ग्रैंड माल सीजर। तो ये ग्रैंड माल सीजर इंड्यूस करता है। करंट इलेक्ट्रिसिटी यदि पेशेंट के ब्रेन में सप्लाई करें हम इलेक्ट्रोड के हेल्प से तो सीजर डेवलप होगा। कौन सा सीजर होगा? ग्रैंड माल सीजर होगा। और इस सीजर के होने की वजह से पेशेंट का जो मेंटल स्टेटस है वो ठीक होता है, मेंटल इलनेस ठीक होता है। चलिए देखते हैं कहाँ कहाँ यूज़ में लेते हैं ECT का। तो ECT का यूज़ कहाँ कहाँ पे है? Major depressive disorder. Major depressive disorder उसे कहते हैं जिसमें पेशेंट को डिसऑर्डर उस लेवल तक चला जाए, डिप्रेशन उस लेवल तक चला जाए कि पेशेंट को सुसाइडल थॉट्स आने लगे, यानी वो सुसाइड करने के विचार उसके मन में आने लगे। तो ज़्यादा सुसाइड करने का विचार जब आने लगे तो उसे कहते हैं मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर, ठीक है। अगला क्या है, मैनिक एपिसोड। मैनिक एपिसोड कहने का मतलब है कि पेशेंट ज़्यादा ही एक्साइटेड स्टेट में रहेगा, एंथुसियाज्म में रहेगा, यानी पेशेंट यदि हंस रहा है तो खूब हंसेगा, ठीक है, तो ज़्यादा एक्साइटेड स्टेट में रहेगा।
ठीक है, ये क्या है, सारे मेंटल इलनेस हैं। साइजोफ्रेनिया, साइजोफ्रेनिया में पेशेंट क्या करता है कि इसके पेशेंट के कोग्निटिव फंक्शन डिस्टर्ब हो जाते हैं। कोग्निटिव फंक्शन कहने का मतलब है कि पेशेंट का इंटेलेक्चुअल, मेमोरी, ये सारी चीज़ें डिस्टर्ब हो जाती हैं। ठीक है, अगला क्या है, एपिसोडिक साइकोसिस। इसमें क्या होता है, पेशेंट अपना कंटेक्ट रियलिटी से छोड़ देगा, यानी रियल इन्वायरमेंट में वो नहीं रहेगा। जैसे कहने का मतलब ये है कि अपने वो ड्रीमिंग में जिए, ठीक, अपने सपनों में रहे। कहते हैं ना कि पागल है, मेंटल इलनेस का मतलब क्या है, पागल। ठीक है, यानी जिसका मेंटल स्टेटस ही ठीक नहीं रहेगा उसे तो हम नॉर्मली पागल ही कहते हैं। तो पागल क्या करते हैं, वो रियलिटी में नहीं जीते हैं, ड्रीम में जीते हैं। ठीक है, डिप्रेस्ड सुसाइडल प्रेग्नेंट वोमेन, ये उस पेशेंट उस पेशेंट में भी यूज होगा, यानी उस वोमेन में यूज होगा जो प्रेग्नेंट होगी, ठीक, प्रेग्नेंट है और डिप्रेस्ड है, तो वैसे वोमेन को भी हम ठीक करते हैं ECT के हेल्प से। यदि हम इसे यूज़ करते हैं ECT, तो जो औरत प्रेग्नेंट है उसे भी हम ठीक कर सकते हैं। तो ठीक करेंगे तो क्या होगा, डिप्रेस्ड औरत है यानी उसको सुसाइडल थॉट आएंगे, तो हम वुमेन को भी बचाएंगे और उसके बेबी को भी बचा देंगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा कि ECT क्या है और उसका यूज़ कहाँ हो रहा है। ECT क्या है, ECT एक इलेक्ट्रो कन्वल्सिव क्या है, Electro Convulsive Therapy. इसमें क्या करते हैं कि इलेक्ट्रिक के हेल्प से पेशेंट में सीजर को इंड्यूस करते हैं और सीजर के इंड्यूस होने की वजह से पेशेंट में कुछ चीज़ इंप्रूवमेंट होती है। इंप्रूवमेंट क्या होती है, इसके मेंटल स्टेटस, जैसे कि डिप्रेशन ठीक होगा, मैनिक एपिसोड्स ठीक होंगे, साइजोफ्रेनिया ठीक होगा, साइकोसिस ठीक होगा, ठीक है, और डिप्रेस्ड वोमेन जो होगी वो भी ठीक होगी, प्रेग्नेंट वोमेन। चलिए आगे देखते हैं टाइप ऑफ सीजर प्रोड्यूस्ड। तो कौन से टाइप का सीजर प्रोड्यूस होता है जब हम ECT देते हैं? तो मैंने अभी आप लोगों को इधर बताया था ग्रैंडमाल सीजर होता है, ठीक है, तो ग्रैंडमाल सीजर प्रोड्यूस होगा किसमें, यदि हम किसी को ECT दे रहे हैं तो ग्रैंडमाल सीजर प्रोड्यूस होता है। ग्रैंडमाल सीजर में क्या होता है, दो फेज़ होते हैं, tonic phase and clonic phase. Tonic phase में क्या होता है कि पेशेंट की बॉडी पूरी स्टिफ हो जाती है, यानी अकड़ जाती है। ये कितने समय के लिए होता है, 10 से 15 सेकंड के लिए। क्लोनिक फेज़ होता है पेशेंट जर्की मूवमेंट शो करेगा, ज़्यादा झटके शो करेगा, वो 30 से 60 सेकंड तक होगा। तो यदि किसी पेशेंट को हम ECT दे रहे हैं तो उसको टोनिक फेज़ में आप देखोगे उसके पूरी बॉडी स्टिफ हो जाएगी 10 से 15 सेकंड के लिए, और क्लोनिक फेज़ में देखोगे 30 से 60 सेकंड तक वो जर्की मूवमेंट शो करेगा। तो यदि आप सीजर किसी को ECT दे रहे हो तो ये यदि करेक्टर शो कर रहा है तो हम समझ जाएंगे ग्रैंडमाल सीजर इसे आया और इस सीजर की हेल्प से पेशेंट का मेंटल इलनेस ठीक होगा। ठीक है, चलिए आगे समझते हैं हिस्ट्री ऑफ ECT। ECT कैसे डेवलप हुआ इसे थोड़ा समझते हैं। History, ECT is not a new innovation. ECT कोई नया इनोवेशन नहीं है। क्यों नया इनोवेशन नहीं है? क्योंकि पैरासेल्सस जो हैं इन्होंने सिक्सटीन सेंचुरी में क्या किया था, कैम्फर ऑयल का यूज़ करके कन्वर्जन प्रोड्यूस करा था, यानी सीजर प्रोड्यूस करे थे, और इसकी वजह से उन्होंने ठीक करा था किस चीज़ को, लूनेसी को। लूनेसी भी एक मेंटल इलनेस है जिसमें स्टूपिड बिहेवियर शो करता है पेशेंट, ठीक है। तो इस मेंटल इलनेस को ठीक करने के लिए कैम्फोर ऑयल का यूज़ करके कन्वर्जन को प्रोड्यूस किया और लूनेसी को ठीक किया। ये कब हुआ, सिक्सटीन सेंचुरी में। तो सोचो उतने पुराने टाइम में ही ये चीज़ आ गई थी, तो इसलिए नया इनोवेशन नहीं है। फिर आए when वॉन मेंडुला, ठीक, वॉन मेंडुला आए, ये क्या करते थे कि कैम्फोर ऑयल को इंजेक्ट करते थे पेशेंट में और साइजोफ्रेनिया जैसी डिजीज़ को ठीक करते थे। ये कब हुआ, 1934 में, ठीक है। साइजोफ्रेनिया ऐसी बीमारी को कन्वर्जन प्रोड्यूस कराया किससे, कैम्फोर ऑयल से, और उसको रिकवर किया, ठीक किया। ये किसने किया, वॉन मेंडुला ने, वेंडुला ने 1934 में। आगे देखते हैं 1938 में क्या हुआ। जैसे ही लोगों को ये बात पता चली कि कन्वर्जन होने की वजह से, सीजर्स आने की वजह से पेशेंट के मेंटल इलनेस ठीक हो रहे हैं, तो और नए नए खोज किए गए हैं कि किन किन चीज़ों से हम किसी पेशेंट को कन्वर्जन्स ला सकते हैं। तो 1938 में सरलेटी एंड विनी ने, इनने क्या करा कि करंट इलेक्ट्रिसिटी से स्टिमुलस ने करंट इलेक्ट्रिसिटी से कन्वर्जन पैदा किए। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी से कन्वर्जन्स आए और उससे क्या हुआ, कन्वर्जन्स यानी सीजर्स आए, इंड्यूस करा करके उनने ठीक करना शुरू किया। उसको नाम क्या दिया, इलेक्ट्रिक शॉक थेरेपी, यानी इलेक्ट्रिक शॉक देंगे किसी को तो कन्वर्जन प्रोड्यूस होगा, सीजर प्रोड्यूस होगा, और सीजर प्रोड्यूस होगा तो हम किसी पेशेंट का मेंटल इलनेस को कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक कर पाएंगे। ये कब हुआ, 1938 में। किसने किया, सरलेटी एंड बिनी ने, ठीक। इन 1976 इस टाइम पे क्या हुआ, American psychiatric association task force ने डिक्लेयर कर दिया कि ECT जो है बहुत ही सेफ है और इफेक्टिव ट्रीटमेंट है मेंटल इलनेस के लिए। तो आप यहाँ से भी समझ सकते हैं कि ये आपने मैं देखा था कि हम प्रेग्नेंट वोमेन को भी दे रहे थे, तो ये इतना सेफ है कि प्रेग्नेंट वोमेन को भी दे सकते हैं। आप लोगों को पता होगा कि हम कोई भी मेडिकेशन डायरेक्टली वोमेन को नहीं देते हैं। यदि वोमेन प्रेग्नेंट है तो हम मेडिकेशन नहीं देते हैं। तो सोचो मेडिकेशन हम नहीं देते हैं और यहाँ पे शॉक दे रहे हैं, तो कितना सेफ है ये। इसलिए इन्होंने बताया, किसने, American psychiatric association task force ने, उसने डिक्लेयर किया कि ये सेफ मेथड है और इफेक्टिव मेथड है ट्रीटमेंट का। कौन सा ट्रीटमेंट, मेंटल इलनेस। कौन कौन से इलनेस थे, डिप्रेशन थे, ठीक है, और जिसमें सुसाइडल थॉट आने लगे, मेजर डिप्रेशन। चलिए आगे समझते हैं टाइप्स ऑफ ECT। ECT कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, डायरेक्ट और मॉडिफाइड। मॉडिफाइड को हम इनडायरेक्ट भी कहते हैं। डायरेक्ट ECT में क्या होता है, in this ECT is given without use of any muscle relaxants. इसमें कोई मसल रिलैक्सेंट नहीं देंगे और ना ही जनरल एनेस्थीसिया देंगे, ठीक है। तो ECT में यदि हम कोई मसल रिलैक्सेंस नहीं दे रहे हैं, रिलैक्सेंट जो मसल को रिलैक्स करे वैसा मेडिकेशन नहीं दे रहे हैं और ना ही एनेस्थीसिया दे रहे हैं, तो उसको क्या बोलेंगे, डायरेक्ट ECT। अगला क्या है, मॉडिफाइड। इसमें क्या करते हैं कि हम मसल रिलैक्सेंट भी देते हैं और एनेस्थीसिया भी देते हैं, ठीक। तो मसल रिलैक्सेंट नहीं देना और जनरल एनेस्थीसिया नहीं देना और देना, क्या मतलब है इन बातों से? इन बातों से ये मतलब है कि मॉडिफाइड जो आई, पहले हम ये करते थे जो डायरेक्ट मेथड है, पर हम इसको अब ज़्यादा यूज़ नहीं करते, मॉडिफाइड को ही यूज़ करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि मैंने बताया आप लोगों को कि जैसे ही हम शॉक देंगे पेशेंट को सीजर आएगा, सीजर आएगा तो उसमें टोनिक फेज़ भी आएगा और क्लोनिक फेज़ में आएगा। टोनिक और क्लोनिक फेज़ आएगा, यानी कि पेशेंट का बॉडी अकड़ेगा और जर्की शो, जर्की मूवमेंट शो करेगा, तो पेशेंट को क्या हो सकता है, उसको इंजरी हो सकती है, उसके बोन फ्रैक्चर हो सकते हैं, क्योंकि झटका देगा वो या अकड़ जाएगा तो उसके फ्रैक्चर होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें होंगी, तो इन चीज़ों को रोकने के लिए हम उसको मसल रिलैक्सेंट देंगे। मसल रिलैक्सेंट देंगे तो वो ज़्यादा अकड़ेगा नहीं, तो उसके बोन फ्रैक्चर नहीं होंगे, इंजरी ज़्यादा नहीं होगी और एनेस्थीसिया देंगे, ठीक है। तो आपको समझ में आया होगा कि क्यों अब मॉडिफाइड यूज़ करते हैं। तो एनेस्थेटिक में क्या ड्रग्स देते हैं हम? थायोपेंटिन देते हैं, और मसल रिलैक्सेंट में क्या देते हैं? सक्सिनाइल कोलिन, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा, आप बस ध्यान से सुने, आपको समझ में आएगा ही आएगा। और अच्छा लगे, समझ में सही से आए तो कमेंट करके भी बताएँ कि कैसा लगा। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, इसमें हम क्या समझेंगे कि यदि हम किसी को शॉक दे रहे हैं तो उसका मेंटल इलनेस ठीक हो रहा है। तो भैया शॉक से कैसे ठीक हो जा रहा है? शॉक में ऐसा क्या है, इलेक्ट्रिक करंट में ऐसा क्या चीज़ है जो सीजर प्रोड्यूस कर रहा है और सीजर प्रोड्यूस होने की वजह से उसके मेंटल इलनेस ठीक हो जा रहे हैं? इसमें ऐसा क्या है, कैसे हो रहा है, क्या ऐसे मैकेनिज्म इसके पीछे काम कर रही है, इसको थोड़ा समझते हैं। तो exact mechanism of action is unknown. तो इसका एग्जैक्ट मैकेनिज्म क्या है, कैसे ठीक कर पा रहा है ये चीज़, ये पता नहीं है। पर कुछ रिसर्चेज ने जो हैं उनने कुछ बताया है इफेक्ट कि क्या इफेक्ट है जिसकी वजह से ये चीज़ ठीक हो रही हैं। तो उनने क्या बताया है कि ड्यूरिंग सीजर, सीजर के टाइम पे क्या होता है, सेरेब्रल ब्लड फ्लो इंक्रीज़ हो जाता है, यानी कि ब्रेन में ब्लड फ्लो इंक्रीज़ हो जाता है, यूज ऑफ ग्लूकोज ये भी इंक्रीज़ हो जाता है, ऑक्सीजन भी इंक्रीज़ हो जाता है, और permeability of blood brain barrier, blood brain barrier का परमिएबिलिटी बढ़ जाता है, यानी कि ब्रेन में कुछ चीज़ें जो जैसे बैरियर होती हैं, ब्लड ब्रेन बैरियर, वो सिलेक्टेड चीज़ों को ही ब्रेन में जाने देती हैं, और इसकी परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी तो कुछ चीज़ें ज़्यादा जा पाएंगी। यानी कि क्या होगा कि कुछ चीज़ें ज़्यादा जा पा रही हैं, किसकी वजह से? ब्लड ब्रेन बैरियर में परमिएबिलिटी हो गई, इसकी वजह से ग्लूकोज का यूज ज़्यादा हो रहा है, ऑक्सीजन का ज़्यादा हो रहा है और ब्लड फ्लो भी ज़्यादा हो रहा है, ठीक। तो ये कब ज़्यादा हो रहा है? ड्यूरिंग सीजर, यानी जब भी कन्वर्जन आ रहे हैं शॉक देने के बाद तो ये चेंजेस हो रहा है। और आफ्टर सीजर इट डिक्रीजेस, और जैसे ही सीजर ख़त्म हो रहा है ये चीज़ें डिक्रीज़ हो जा रही हैं। तो इनका इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होना माना गया है कि इनके इंक्रीज़ और डिक्रीज़ होने की वजह से मेंटल स्टेटस ठीक हो जाती है, ठीक। अगला क्या है, ECT also produces neurochemical changes. ECT की वजह से न्यूरोकेमिकल यानी ब्रेन में कुछ चेंजेस होते हैं, केमिकल लोचा होती है कुछ, वो, वो जो चेंजेस होती हैं वो सिमिलर होती हैं, होती हैं to the effect of all anti depressant. जो एंटी डिप्रेसेंट हम ड्रग्स लेते हैं डिप्रेशन को दूर करने के लिए, तो जैसा एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स काम करते हैं वैसा ही न्यूरोकेमिकल चेंज लाता है ECT। तो इन वजहों से हमारा जो शौक है हमारे लिए यूज़फुल हो जाता है, हमारा जो सीजर हो रहा है बॉडी में ये यूज़फुल हो जा रहा है कि मेंटल इलनेस को ठीक कर पा रहा है।
चलिए आगे देखते हैं, उम्मीद करते हैं आपको सही से समझ में आ रहा होगा। पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ECT जो है हम लास्ट स्टेज में देते हैं। कोई भी पेशेंट है, यदि उसको मान लो डिप्रेशन है, सुसाइडल थॉट्स आने वाली बीमारी हो चुकी है, डिप्रेशन है, साइजोफ्रेनिया है, जो भी है, मेंटल इलनेस है, तो उस पेशेंट को पहले मेडिकेशन देते हैं हम, ठीक। मेडिकेशन देंगे, यदि उसे ठीक नहीं हो, दो साल तीन साल मेडिकेशन चला, यदि ठीक नहीं हो पा रहा है तो लास्ट स्टेज में हम क्या करते हैं, ECT देते हैं। और ECT एक सेफ और इफेक्टिव ट्रीटमेंट मेथड है, इसके हेल्प से फ़ायदे मिल जाते हैं पेशेंट्स को। प्लेसमेंट ऑफ इलेक्ट्रोड्स, तो जिन इलेक्ट्रोड से हम पेशेंट के ब्रेन में करंट दे रहे हैं वो इलेक्ट्रोड वो इलेक्ट्रोड को कहाँ प्लेस करना है उसका देखते हैं हम। तो इसको तीन तरीके से प्लेस करते हैं, यूनिलेटरल, बाईलेटरल एंड बाईफ्रंटल। तो यूनिलेटरल आप समझे पहले, यूनिलेटरल यानी कि एक साइड में, बाईलेटरल यानी दोनों साइड में, ठीक है, और बाईफ्रंटल यानी कि फ्रंट में दोनों साइड, ठीक, नाम से भी आपको समझ में आ रहा है। तो यूनिलेटरल यानी सिंगल साइड, सिंगल साइड वो किधर लगाएंगे हम, यदि ब्रेन का अपना किसी एक साइड में लगा रहे हैं, ठीक, तो किसी एक साइड में लगाने को यूनिलेटरल बोल रहे हैं। तो यूनिलेटरल किधर होगा, ये लगाते हैं नॉन डोमिनेंट साइड। यदि कोई पेशेंट राइट हैंड से खा रहा है तो यानी उसका राइट साइड डोमिनेंट है, तो हम उसको electrode left hand left side में लगाएंगे, ठीक, नॉन डोमिनेंट साइड में लगाना है। यदि कोई लेफ्ट से खाता है, लेफ्ट से सारा काम करता है, तो लेफ्ट उसका डोमिनेंट है, तो हम नॉन डोमिनेंट यानी राइट के साइड लगाएंगे। तो आइए देखते हैं इसका प्लेस कौन सा होगा। तो आप देखें यूनिलेटरल जो है, हम आई के इस वाले पार्ट को बोलते हैं एक्सटर्नल कैंथस और इस वाले पार्ट को बोलते हैं इनर कैंथस, ठीक, ये इनर कैंथस, ये आउटर कैंथस, और ईयर सॉरी ये आई का पार्ट है, बाहर वाले पार्ट को बोलते हैं आउटर कैंथस और अंदर वाले को इनर कैंथस, और ये जो ईयर का पार्ट है इसको बोलते हैं हम ट्रैगस। तो ट्रैगस से और आउटर कैंथस से इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक, और इससे तीन सेंटीमीटर ऊपर यहाँ सेंटर पे हम लगाते हैं एक इलेक्ट्रोड, ठीक। इसमें दो इलेक्ट्रोड का यूज़ होता है, तो एक इलेक्ट्रोड तो हम यहाँ लगाएं, अगला इलेक्ट्रोड जो है हमारा टेम्पोरल बोन जो है इसके सेंटर में यहाँ लगाते हैं, ठीक। तो ये हम कहाँ लगा रहे हैं, यूनिलेटरल में। यूनिलेटरल में कहाँ लगाया हमने, एक ट्रैगस और आउटर कैंथस के तीन सेंटीमीटर ऊपर मिड में और टेम्पोरल बोन के मिड में, ठीक। ये हमने लगाया यूनिलेटरल में। ये किधर लगाते हैं, जो नॉन डोमिनेंट साइड हो, ठीक। बाईलेटरल में क्या करेंगे, ये जो हमने साइड पे लगाया था ट्रैगस और आउटर कैंथस, ठीक है, आउटर कैंथस और ट्रैगस के तीन सेंटीमीटर ऊपर बीच में, ठीक, यहाँ लगा रहे हैं। तो इधर साइड और इसके उस वाले साइड में, यानी लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी, दोनों तरफ लगा रहे हैं, इसलिए बाईलेटरल, ठीक है। आप लोकेशन समझ गए कहाँ लगाना है। बाई फ्रंटल, बाई फ्रंटल में क्या करेंगे, आउटर कैंथस से जस्ट ऊपर फाइव सेंटीमीटर यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। आपको लोकेशन समझ में आ गया होगा कि इलेक्ट्रोड को कहाँ लगाना है, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं।
पैरामीटर्स ऑफ करंट, तो इसमें क्या है, वोल्टेज, वोल्टेज कितना देते हैं हम, जो करंट सप्लाई कर रहे हैं वो कितने वोल्ट का होगा, तो 70 से 120 वोल्ट का करंट लगाते हैं, जो कि एवरेज है 110 वोल्ट। कितनी देर के लिए लगाएंगे, 0.7 सेकेंड से लेकर के 1.5 सेकेंड तक, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कितनी बार लगाएंगे, 2 से 3 सेशन पर वीक, यानी एक वीक में 2 से 3 बार हम इलेक्ट्रिक शॉक देंगे, ठीक है। तो 6 से 12 ट्रीटमेंट जरूरत पड़ती है फुल क्लिनिकल रिस्पॉन्स के लिए, यानी अच्छे तरीके से ठीक होने के लिए लगभग 6 से 12 शॉक रिक्वायर होती है, वो भी वीक में 2 से 3, ठीक है। पर कुछ पेशेंट को 20 ट्रीटमेंट्स की भी ज़रूरत पड़ जाती है, 20 शॉक की भी ज़रूरत पड़ जाती है। यदि इम्प्रूवमेंट मैक्सिमम तक पहुंच जाए तो हम इसके शॉक को बंद कर देते हैं, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। कॉन्ट्रा इंडिकेशन, कब शॉक नहीं देनी है, कब ECT नहीं देना है, कब नहीं देना, जब पेशेंट का इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ा हुआ हो या फिर रिसेंट में ही मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हुई हो। चलिए आगे समझते हैं। सेरेब्रल एन्यूरिज्म, इसमें भी नहीं देते। इसमें क्या होता है कि जो हमारे सेरेब्रम के आर्टरीज़ हैं वो बल्ज हो जाती हैं, वीक हो जाती हैं, तो उनमें हेमरेज होने की चांसेस जल्दी हो जाती है, ठीक है। तो ब्रेन ट्यूमर है तो भी नहीं देंगे। तो brain tumour, cerebral aneurysm, recent myocardial infarction और इंक्रीज्ड इंट्राक्रेनियल प्रेशर और सीवियर हाइपरटेंशन यानी ब्लड प्रेशर बढ़ाओ तो उस टाइम पे हम ECT नहीं देते हैं। चलिए आगे समझते हैं एडवर्स इफेक्ट। एडवर्स इफेक्ट क्या है इसका, ECT का हेडेक होगा, कन्फ्यूज़न होगा, मेमोरी इम्पेयरमेंट। मेमोरी इम्पेयरमेंट में क्या होती है, एमनेसिया यानी कि मेमोरी लॉस, पेशेंट को मेमोरी लॉस हो जाते हैं। वैसे 6-7 महीने या 3-4 महीने में थोड़े थोड़े रिकवर भी होने लगते हैं, मेमोरी लॉस जो भी होती है वो रिकवर भी हो जाती है, पर मेमोरी लॉस तो मैक्सिमम देखा गया है। और फ्रैक्चर, फ्रैक्चर मैंने आप लोगों को बताया है कि इसमें सीजर्स आएंगे और सीजर में आएंगे तो पेशेंट झटका देगा और झटका देगा तो फ्रैक्चर होने की चांसेस तो होती ही है। और क्या देखने को मिलता है, टंग बाइटिंग। टंग बाइटिंग जैसे कि पेशेंट का बॉडी अकड़ेगी तो क्या होगा, टंग तीत से कट सकता है, ठीक है। तो टंग बाइटिंग का भी होता है, मेमोरी लॉस तो हो ही रहा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आ रहा हो और आया भी होगा। और ऐसे ही समझने के लिए मेरे चैनल पे आते रहें और कमेंट करके मुझे बताएं भी कि कैसा लगा। Thank you and have a nice day to all.